हमारे साथ इंडियन जुड़े हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को Legal Disclaimer दिखा देता हूँ कि यहाँ पे जो भी बातें होती हैं, जो भी प्रेजेंटेशन होती हैं, जो भी डिबेट्स होती हैं, इनका उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना है। जो भी व्यक्ति बाहर से आते हैं, वो जो भी अपनी बातें रखते हैं, वो उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। तो चले अब हम लोग डिबेट सेशन स्टार्ट करते हैं। हाँ जी इंडियन, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो सर, नमस्कार सर, जय भीम सर।
अच्छा जी, आप जय भीम बोल रहे हैं। आप कब से जय भीम बोलने लगे?
हेलो। हाँ सर, बोल लेते हैं सर।
अच्छा, बोल लेते हैं। तो जय श्री राम भी बोलते होंगे?
सर जय श्री राम मैं बाद में बोलते हैं सर, पहले जय भीम है। ठीक है सर, मेरा एक कुछ एक अ, मेरा एक क्वेश्चन था सर, क्या आप क्लियर कर पाएंगे सर?
अच्छा, पहले जय भीम बोलते हैं। अच्छा जी।
हेलो।
कर लीजिए क्वेश्चन, क्वेश्चन करने में क्या दिक्कत है, कर लीजिए क्वेश्चन।
सर मेरे को तमिलनाडु का रामासामी periyar के बारे में थोड़ा सा जानकारी चाहिए था आपसे। अ, जैसे कि अ, उनका जो यूनेस्को का जो अवार्ड मिला था, तो उसके बारे में थोड़ा जानकारी चाहिए था मेरे को, कुछ उसमें डाउट हो रहा था, तो उसको क्लियर करने के लिए मैं आपके पास आया हूँ।
अच्छा जी। हम्म हम्म।
तो उसके बारे में कुछ बता सकते हैं सर? क्योंकि किसी ने बताया कि वो जो अवार्ड है वो मतलब फेक है, फेक है ऐसा समझाया, तो उसके बारे में थोड़ा क्लियरिफाई करेंगे सर?
हम्म, ये इसी की आप बात कर रहे हैं ना, parasharsmriti का श्लोक नंबर एट की?
नहीं नहीं, मैं प- periyar के बारे में जानना चाहता नहीं नहीं, रामासामी periyar तमिलनाडु का जो।
इसी की आप बात कर रहे हैं ना? हाँ, तो periyar periyar रामास्वामी जो हैं, इन्हीं सब के खिलाफ तो खड़े हुए थे ना। जो आपकी पितृसत्तात्मक सत्ता थी, उसी के खिलाफ खड़े हुए थे।
हाँ हाँ
तो आपकी पितृसत्तात्मक सत्ता ये थी ना, यही थी ना पितृसत्तात्मक सत्ता आपकी?
हाँ हाँ राइट है। हाँ राइट है, लेकिन मेरे को उनका वो।
ये राइट कैसे है, ये बता दीजिए, ये राइट कैसे है? इंडियन जी, ये राइट कैसे है, ये बता देंगे आप? आठ नंबर श्लोक पढ़ेंगे parasharsmriti का चैप्टर सेवन का एट नंबर श्लोक।
ठीक है सर, मैं पढ़ सकता हूँ, बाकी मेरे को उसका आंसर थोड़ा चाहिए था, उसका क्लियरिफाई करना चाहिए था यूनेस्को का अवार्ड के बारे में।
हाँ हाँ, जरूर जरूर करेंगे। सात नंबर से शुरू करते हैं, पढ़िए सात नंबर श्लोक जरा पढ़िए इसको।
सर मेरे तरफ तो शो नहीं हो रहा है सर। और इनबॉक्स।
आपके तरफ शो नहीं हो रहा है। आप इंडिया that is Bharat में से इंडियन आप चूज कर लिए हैं।
जी।
कहें भारत से आपको नफरत है क्या?
नहीं नहीं, कोई नफरत नहीं, कोई नफरत नहीं सर, भारत भी है, इंडिया भी है।
अच्छा, नहीं नफरत है, कोई नफरत नहीं। अच्छा, तो आप अपने आईडी पर टुआ दुर्गा काहे लिख के घूमते हैं?
सर ये घूमना पड़ता है सर ये।
काहे भाई, इसमें टुआ का क्या मतलब है?
हेलो सर।
हम्म, कह रहा हूँ कि इसमें टुआ का क्या मतलब है?
हाँ। थोड़ा नहीं, आप अ, ढंग से पढ़िए उसको।
क्या लिखा हुआ है बता दीजिए आप।
स्पे, स्पेलिंग बताइए आप।
आप बता दीजिए क्या लिखा है, आप बताएंगे तो अच्छा रहेगा ना।
एक्चुअली वो कौतुका दुर्गा है, कौतुका दुर्गा है।
बता दीजिए। अच्छा, कौतुका दुर्गा है। ओके जी, क्या मतलब होता है इसका?
इसका मतलब होता है एक नैम है बस, उसका मतलब जो कि हर मतलब अ, क्या बोलते हैं उसको, अ, सुंदर, ठीक है, एक बच्चा।
हम्म। क्या? हम्म हम्म। अच्छा, सुन सुंदर दुर्गा, दुर्गा का क्या मतलब है यहाँ पे?
हाँ। दुर्गा का मतलब है हमारा वंशावली है।
अच्छा, आपकी वंशावली है दुर्गा। अच्छा जी, तो ये यहाँ पे सात नंबर श्लोक है parasharsmriti का, पढ़ेंगे जरा आप, जिसके खिलाफ periyar जी ने अपना संघर्ष किया था।
हम्म।
जी।
तो मैं माफी चाहूंगा, you are in the show, everyone can see and hear you, ताकि इधर जो स्क्रीन है वो दिख नहीं रहा है।
बताइए, आपको स्क्रीन ही नहीं दिख रहा है। आप भी तो साउथ के ही हैं ना? हम्म।
जी जी जी।
तो आपको स्क्रीन नहीं दिख रहा है या पढ़ने नहीं आता है तो मैं पढ़ दूं, क्योंकि साउथ के लोगों को थोड़ा सा देवनागरी लिपि पढ़ने में दिक्कत आती है, क्योंकि सब लोग कमेंट में बता रहे हैं कि सबको दिख रहा है।
अरे बाबा। तो ये बताइए कैसे करने से मेरे को दिखेगा? कुछ ऑप्शन है?
किस चीज से जुड़े हुए हैं आप?
मैं मोबाइल से जुड़ा हूँ।
मोबाइल जुड़े हुए हैं तो स्क्रीन पे क्या दिख रहा है आपके?
Science Journey का स्क्रीन है।
Science Journey का स्क्रीन है, आपका स्क्रीन है, Science Journey का स्क्रीन है, उसके राइट साइड में
हाँ, आपका उसके बाद आप आपका बड़ा वाला लोगो है बस।
बड़ा वाला लोगो है बस। बताइए, आप तो कौन से दुनिया में रहते हैं भाई? ईश्वर भी मानते हैं और आपका ईश्वर जो है आपको स्क्रीन दिखाने से मना कर दे रहा है। स्क्रीन खुली जिसके खिलाफ periyar जी खड़े हुए थे और आपको दिक्कत आ रही है उन पे, स्क्रीन ही नहीं दिख रही है। मैं पढ़ दूं?
आप पढ़ दीजिए।
हम्म, देखें आपके ये कहते हैं आपके parasharsmriti जो कि आपके कलयुग के कहा गया है कि ब्राह्मण जो है कलयुग के ब्राह्मणों के लिए यह धर्म बनाया गया है और उसमें चैप्टर सेवन का सातवां नंबर श्लोक कहता है, लड़की के बारह वर्ष की होने पर भी उसका विवाह संपन्न न करने वाले पुरुष के घर में जितने महीने लड़की अपने रज को व्यर्थ गंवाती है, लड़की के पिता के पितरों को उस रज का पान करना पड़ता है। अभिप्राय यह है कि पुत्री को पिता को अपने पितरों के रजपान की दुर्गति से बचाने के लिए पुत्री के बारहवें वर्ष में प्रवेश करते ही उसका विवाह संपन्न कर देना चाहिए। तो यहाँ पे आपने क्या कहा, बारहवें वर्ष से पहले ही। अब एक बात बताइए, इन्हीं सब चीजों के खिलाफ तो periyar जी खड़े हुए थे।
हाँ हाँ राइट।
तो periyar जी में आपको गलती दिखती है कि periyar जी गलत काम किए थे?
नहीं नहीं, सही काम किया तो मैं गलती नहीं बता रहा हूँ।
हम्म, सही काम किए थे। ब्राह्मण जो है वो सही काम करता है।
ब्राह्मणवाद, ब्राह्मणवाद तो सही काम नहीं करता है।
हम्म। अच्छा, आप ब्राह्मण?
ब्राह्मण सही काम करते हैं।
हम्म, अच्छा, ब्राह्मण सही काम करते हैं। तो ये जितने धर्म ग्रंथ लिखे हैं, जिन जिन ऋषियों के नाम से लिखे गए हैं, जिन जिन ऋषियों ने, ये सब लोग सही काम किए हैं। हम्म?
ये तो सही काम नहीं किए हैं एक्चुअली में देखा जाए तो।
लेकिन आपके तो सारे ब्राह्मण कह रहे थे लिख लिख के पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लाए हैं। पराशर को तो कहते हैं कि वेद व्यास के पिता थे पराशर, और तब से पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लेकर आए हैं।
जी।
तो तब तक तो ब्राह्मण, अब जब periyar जी ने इसको गलत साबित कर दिया, बाबा साहब ने गलत साबित कर दिया, तब आके आज आपको कहना पड़ रहा है कि गलत है। नहीं तो आप तो पीढ़ी दर पीढ़ी ढो कर लाए थे कि यही कलयुग के हमारे ब्राह्मणों का धर्म नियम है, आपने लिख रखा है इसमें, वो भी दिखाऊंगा मैं। लेकिन पहले मैंने श्लोक पढ़ाया आपको। और तो और आप पीढ़ी दर पीढ़ी ही नहीं ढोके लाए, इसको इम्प्लीमेंट भी करते थे। सात नंबर के बाद से आठ नंबर पढ़िए। आठ नंबर दिख रहा है आपको स्क्रीन पे?
नहीं, आप पढ़ के सुना दीजिए।
अच्छा, नहीं दिख रहा है, चलिए ये भी मैं पढ़ देता हूँ। लिखा है, कन्या का उचित समय बारह वर्ष की आयु में पर विवाह न करने वाले उसके पिता, ज्येष्ठ भ्राता तथा उसकी माता तीनों ही नरकगामी होते हैं। मतलब ये आपने क्या बता रखा था, पीढ़ी दर पीढ़ी आप ढोके लेके आ रहे थे कि जो बारह साल से पहले ही अगर बेटी का शादी नहीं करेगा ना, तो उसके पिता, उसका ज्येष्ठ भ्राता, मतलब लड़की का बड़ा भाई उसका पिता, उसकी माता तीनों ही नरकगामी होंगे, नरक में जाएँगे, क्योंकि लड़की की शादी जो है 12 साल से पहले नहीं कर दी, रजस्वला होने से पहले नहीं कर दिए। आगे लिखता है, कन्या के विवाह का उत्तरदायित्व तो मूलतः उसके माता पिता का तथा अंशतः ज्येष्ठ भ्राता पिता के न होने पर, अयोग्य, असमर्थ अथवा विरक्त होने पर का होता है। ये तीनों यदि अपने कर्तव्य क्रम का पालन नहीं करते, कन्या के रजस्वला होने से पूर्व उसके विवाह की व्यवस्था नहीं करते तो पाप के भागी होते हैं। अभिप्राय यह है कि कन्या के ऋतुमती होने से पूर्व ही उसका विवाह कर देना चाहिए। तो ये तो आप पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के ला रहे थे भाई, पूरा आप जो है द्वापर युग से लेके 8 लाख साल का होता है ना द्वापर युग, तब से लेके और आप कलयुग तक आज तक भी ढोके लेकर आए थे। Periyar जी ने इस पर चला दिया डंडा। अब Periyar जी ने डंडा चला दिया तो आपको जो है दिक्कत आ गई है Periyar जी पे कि उनको क्या चीज मिल रहा है, क्या चीज नहीं मिल रहा है। ए, 9 नंबर जरा पढ़िए तो क्या लिखा है इस पे।
सॉरी सर, आप पढ़ के सुना।
अच्छा, हम ही पढ़ दें, चले 9 नंबर भी पढ़ देते हैं। ये लिखता है, कन्या के रजस्वला होने के उपरांत उससे विवाह करना अनुचित व वर्जित है। आप पीढ़ी दर पीढ़ी आपके ब्राह्मण कह रहे थे ना कि ब्राह्मण तो बड़े अच्छे होते हैं, तो आपके ब्राह्मण लोग पीढ़ी दर पीढ़ी द्वापर युग से, यानी कि पराशर कब थे? व्यास के पिता थे। व्यास को तो आप कहते हो कि पुराण लिखे हैं, महाभारत लिखे हैं, तो उनके जो पिता थे पराशर, तब से आप पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लाए हो क्या कि कन्या के रजस्वला होने के उपरांत उससे विवाह करना अनुचित एवं वर्जित है। मतलब कि अगर लड़की का मेंस साइकिल शुरू हो गया, मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू हो गया, तब उससे जो भी शादी करेगा वो वर्जित हो जाएगा, मतलब कि वो खराब हो जाएगा, अनुचित हो गया, यानी उससे पहले ही शादी कर देना है। और क्या लिखा आपने, इस विधान की उपेक्षा करने वाले, मतलब जो इस नियम को नहीं मानेगा, अर्थात पितृगृह में रजस्वला हो चुकी कन्या से विवाह करने वाले अहंकारी एवं मूर्ख ब्राह्मण से न तो किसी को बातचीत करनी चाहिए, न ही उसकी पंक्ति में बिठाना चाहिए। मतलब आपने ये नियम बना दिया था कि कोई 12 साल की बच्ची हो गई, उससे ऊपर या उससे बाद की लड़की हो गई और उसकी शादी नहीं हुई है, उससे जो भी शादी करेगा वो अहंकारी होगा, वो मूर्ख होगा। और आपने क्या लिख दिया, उस मूर्ख ब्राह्मण से किसी को बातचीत नहीं करना चाहिए। मतलब आज के सारे के सारे ब्राह्मण जितने लोग जो हैं, जो लड़कियों की उम्र कॉन्स्टिट्यूशन रूप से बाबा साहब ने 18 साल से ऊपर कर दी, तो आज सारी लड़कियों को और उनके माता-पिता से आपने बाइकआउट करवा रखा था। ये चीज आप पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लेके आ रहे थे और आप बता रहे हैं कि Periyar जी जो है गलत हो गए, ये हो गए, वो हो गए। अरे यही तो डंडा चलाया था आपके ब्राह्मणों के नियम पे, आप कह रहे हैं ब्राह्मण सही होते हैं। भाई ये पीढ़ी दर पीढ़ी आप ढो के लेके आ रहे हैं, बोल रहे हैं कि पराशर जो है व्यास के पिता पराशर थे, उनकी ये स्मृति है, और कलयुग के लिए ये नियम है। और देखिए, आगे आपने क्या लिखा कि ऐसे व्यक्ति को तो शूद्रा अथवा वैश्या से विवाह करने वाला मानना चाहिए। मतलब आपने ये कह दिया कि ऐसा जो व्यक्ति होगा जिसके घर में लड़की जो है 12 साल से ऊपर हो गई है, उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल चल गया है, उसका शादी नहीं हुआ है, तो ऐसे व्यक्ति को शादी जो है अर्थात उसे अपनी जाति से भ्रष्ट और आचार से हीन मानकर उससे किसी प्रकार का कोई संबंध ही नहीं रखना चाहिए। बताइए, आपने सोशल बाइकटिंग कर रखी थी, यानी जो ब्राह्मण आपका ऐसा सोचता होगा कि नहीं लड़की थोड़ी बड़ी हो जाएगी तब शादी करेंगे, उसको भी आपने जाति से बहिष्कृत कर रखा होगा उस समय। तो ये आपने नियम बना रखे थे। और देखिए इसमें आपने क्या लिखा है, अभिप्राय यह है कि रजस्वला होने से पूर्व विवाहित न होने वाली कन्या विवाह के योग्य ही नहीं रहती। समझ रहे हैं, रजस्वला के बाद वो विवाहित योग्य ही नहीं रहती, उससे विवाह करने वाला लोक निंदित होता है। अतः प्रत्येक स्थिति में यथा समय कन्या का विवाह करना ही उचित है। आपने क्या कह दिया, लोक निंदित हो जाता है अगर उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू हो गया तो। तो आपने क्या बना रखा था नियम, आपने सारे लोगों पर ये थोप रखा था कि भाई आपको 12 साल से कम उम्र में लड़की का शादी कर देना है, इसी पर तो डंडा चलाया उन्होंने, periyar जी ने। 10 नंबर, पितृगृह में रजस्वला हो गई अर्थात वृष्णि बनी कन्या से विवाह रचने का दुस्साहस करके उसके साथ एक रात बिताने वाला ब्राह्मण 3 वर्षों तक भिक्षा के अन्न से जीवन निर्वाह करने तथा निरंतर जप करने रहने के उपरांत ही शुद्ध होता है। लो भाई साहब, आपने ये भी नियम बना दिया कि अगर कोई बच्ची जो है वो उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल उसके पिता के घर में ही शुरू हो गया, मतलब उससे पहले आपने शादी नहीं की है, 11 साल से पहले अगर आपने शादी नहीं की है, और तो उससे अब जो शादी करेगा ब्राह्मण 3 साल तक उसको भिक्षा मांग के अपना जीवन निर्वाह करना पड़ेगा और निरंतर जप करके तब जाके वो शुद्ध होगा। और देखिए आपके ब्राह्मण अच्छे होते हैं ना, पीढ़ी दर पीढ़ी याद करके आए हैं। और देखिए 11 और 12 नंबर, अग्नि अथवा चंद्रमा ये पाप का उल्लेख ये करना चाहिए। ये देखिए 13 नंबर में लिखा एक रजस्वला ब्राह्मणी। अब आपने महिलाओं को महिलाओं में लड़ा दिया, कैसे? तो एक रजस्वला ब्राह्मणी यानी कि किसी का मेंस चल रहा है किसी ब्राह्मणी महिला का, और किसी दूसरी रजस्वला ब्राह्मणी को छू लेने का प्रायश्चित रजोधर्म के 3 दिनों तक उपवास आता है। किसी दूसरे महिला को टच कर दी, छू दी ब्राह्मणी को, तो उसको 3 दिन तक उपवास करना पड़ता है और उसके उपरांत सही शुद्ध करना, तब जाके वो होगी। तो आप लोगों ने जो है पीढ़ी दर पीढ़ी ये सब चीजें ढो के लेकर आ रहे थे, याद करके आ रहे थे, और आप कह रहे हैं कि ब्राह्मण तो बड़े अच्छे होते हैं भाई। कैसे भाई, आप बता दीजिए कैसे अच्छे होते हैं, बताइए इंडियन।
सर जी ये हमारी किताब है, तो हम लोग जो लिखे हैं अच्छे लिखे हैं।
भाई आपकी
मैं
अच्छे कैसे अच्छे लिखे हैं भाई? आप ही की किताब है, दिखा देता हूँ ना मैं।
अभी ये अभी मैं आप हाँ ठीक है, हाँ समझ गया।
आप ही की किताब है, ये देखिए parasharsmriti है। parasharsmriti है ये, ये देख लीजिए और वो भी दिखा देता हूँ ये आपने क्या लिखा है इसके बारे में। हुँ।
तो आप लोग क्यों मार रहे हैं?
आप
आपका जो एससी एसटी ओबीसी जो आप लोगों का जो ये ये चीज क्यों आप फॉलो कर रहे हैं?
हाँ, तो यही तो बता रहा हूँ ना। अरे भाई यही भाई भाई ब- आप तो ब्राह्मण हैं, भाई आप ब्राह्मण हैं, आप ब्राह्मण हैं ना?
ठीक है, हमने लिखा, हमने गलत लिखा मान लिया, हमने लिखा, हमारी किताब है।
तो हम तो यही कह रहे हैं तो आपकी किताब है तो हम तो यही कह रहे हैं कि आप यही मानिए ना। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है बाबा साहब ने लिखा है उसको लेके काहे आप बैठे हो? आप हट जाइए हटिए ना उन सारे पोस्ट से जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चल रहा है, उन सारे पोस्ट को खाली कीजिए, अपना धर्म ग्रंथ उठाइए, जाके अपने घर में ये सब प्रैक्टिस कीजिए। लेकिन हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे जो राइट्स हैं, हम इस देश के जो लोग हैं, उनको उनका हक दीजिए। हटाइए, क्यों वहाँ पे बैठे हुए हैं? जाइए अपना धर्म ग्रंथ मानिए।
देखो संविधान सबके लिए है, संविधान सबके लिए है।
आप क्यों हर चीज़ को बैठे-बैठे हुए हैं? संविधा ये तो फिर आपका धर्म ग्रंथ सबके लिए क्यों आपने रखा?
हमारा धर्म ग्रंथ तो हमारे लिए है, हमारा धर्म ग्रंथ हमारे लिए, हम माने चाहे हम रख दें,
तो आपका धर्म ग्रंथ तो आप अपना आप अपना धर्म ग्रंथ मानिए ना, आप अपना धर्म ग्रंथ अपने घर में मानिए ना। और उससे पहले मैं यहाँ पे दिखा दूँ, सबके लिए लिखे हैं तो धर्म ग्रंथ फिर आप सब पे क्यों थोप रहे हैं?
सबके लिए लिखे हैं।
सब पे आपने क्यों थोपा? उसमें आपने हमारा क्यों उल्लेख किया शूद्रों का? शूद्रों का क्यों उल्लेख किया?
हम कहाँ थोप रहे हैं, हम कहाँ थोप रहे हैं?
अरे तो नहीं थोपा तो नहीं थोप रहा है तो रुकिए ज़रा 1 मिनट रुकिए, पहले इसको पढ़ने दीजिए क्या लिखते हैं आप। यहाँ लिखते हैं कि कलयुग में इस स्मृति ग्रंथ की प्रासंगिकता के संबंध में कहा गया है कि प्रत्येक युग में अपने-अपने धर्म और आचरण अर्थात नियम विनिमय होते हैं। सतयुग, त्रेता और द्वापर के धर्मों की चर्चा अन्याय स्मृतियों में मिलेगी, परंतु इस स्मृति में तो कलयुग के धर्म आचार, देखिए भाग गया ये, ये व्यक्ति जो है भाग गया। इसमें लिखा है कि इस स्मृति में तो कलयुग के धर्म आचार तथा रीति नीति की चर्चा की गई है, अतः आज के युग धर्म को समझने एवं आचरण के लिए स्मृति की महती उपयोगिता है। फिर कहा गया है कलयुग के धर्म आचार नियम आदि के संबंध में महर्षि पराशर के वचन ही प्रमाण रूप है। इसने कह दिया कि महर्षि पराशर के जितने नियम हैं कलयुग में यही प्रमाण है, यही नियम है। तो भैया ये जाके अपने घर में प्रैक्टिस करें ना, करें फिर। हम लोगों पर क्यों थोप रहे हैं? कॉन्स्टिट्यूशन के सारे पोस्ट पर क्यों बैठ गए हैं? आप अपना धर्म थोपिए, हम लोग अपना कॉन्स्टिट्यूशन देखेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन की सारी चीजें जो हैं बहुजनों को दीजिए। क्यों वहाँ पे कब्जा करके बैठे हो? धर्म पे भी कब्जा करके बैठे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के सारे जितने अधिकार हैं, राइट्स हैं, जितने पद पोजीशन है उस पर भी कब्जा करके बैठे हैं। आके हम लोगों को कहानी बता रहे हैं periyar के बारे में। और देखिए आगे क्या लिखता है, parasharsmriti में भी इस संबंध में कहा गया है कि धर्म की स्थापना और ब्राह्मणों को पाप से बचाने के लिए इस ग्रंथ की रचना की गई है। देख लीजिए, ये सब काम करेंगे तो पाप से ही बच जाएँगे, और हम लोगों को कहानी बता रहे हैं आके।